नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका जीवन साक्षी.in में तो कैसे हैं आप सभी I hope you are all doing great अगर आप पो second marriage के लिए रिस्ता देख रहे हैं आपका तलाख हो गया है या आपकी पतनी एक्सपार हो गई है तो आप आज का profile देख सकते हैं आज का profile second marriage के लिए है तो जो आप screen fire photo देख रहे हैं इनका नाम शरशदी मूरिया है तो आपको सरशदी जी के profile को अंतितक देखें ताकि आप इनके बारे में सारी जानकारी प्राप्त कर सकें अगर आपको जानकारी प्राप्त करने के बाद ऐ कैसा लगता है कि सरशदी जी का profile आपके according है और आप इनसे रिस्ते की आगे की बाद बढ़ाना चाहते हैं आप भी ऐसी वदू की तलास कर रहे थे जैसे सरशदी जी का profile है तो आप इनसे आगे की बाद बढ़ा सकते हैं आप वीडियो को अंतितक देखें ताकि आप सरशद सरशदी जी के बारे में सारी जानकारे प्राप्त करके एक सही डिसीजन ले पाएं आप रिस्ते की कैसे बात बढ़ाएंगी वो भी आपको मैं वीडियो में बता दूंगी तो आप वीडियो को अंतितक देखें इनका नाम शरशदी मोर्या है और ये सरशदी जी उत्तरप् पढ़ाई नहीं कि है और सरशदी जी वीडियो है इनके हस्पेंट एक स्पायर कर गये है कोई संतान बगयर नहीं है ये इनकी और ये अबी दूसरे के खारओ में खान बना के अपना गुझारा कर रही है इनका कहना महिने हुए हैं इनका कहना था कि इनका पूरा जीवन ही उजड़ गया है क्योंकि इन्होंने कभी सोचा भी नहीं था कि इनके साथ इतना बुरा होगा ये अपने पारिवारिक जीवन में काफी खुश्तनी अपने बच्चे और पती के साथ पर एक दुरगटना में वो इस दुनिया से चले गए और ये अकेली रह गई जिस कारण से ये दुबारा घरवस आना चाह रही है क्योंकि पूरा जीवन पड़ा है इनके आगे और इनके घरवाले भी चाहते हैं कि इनका घरवस इनके घरवालों के दौरा ही हमें इनका बाइवड़ाट अपराप्त हुआ है ये दूसरी साथी नहीं करना चाहती थी पर इनके घरवालों ने इनको समझाया कि इनकी उमर भी इतनी जादा नहीं है और दौरा से घरवस आएंगी तो जो अधूरापन है इनका वो भी खतम हो जाएगा और एक साथी होगा जो इनका साथ देगा इनका हमेशा साहरापन के रहेगा जाए गम हो जाए खुसी हो इनका साथ बनाए रखेगा तो इनके घरवालों ने इनको समझाया और ये दूसरी साधी के लिए एगरी हो गई काफी बुरे समय से बीत रही है ये और इनके घरवालने से इनका दुख नहीं जिला जाता कि वो भी नहीं चाहते हैं कि उनकी बच्ची हमेशा इसी दुख में रहे और कभी आगे ना बढ़ पाए तो ये चाहते हैं कि इनका जल्दी घर बसे और एक अच्छा जीवन साधी मिले इनको जो इनका साध दे और खयाल रखे इनका मार बीटना करे तो आईए कैसे जीवन साधी की तलास कर रही है ये आईए हम आपको बता देते हैं इनका कहना है कि इनको बर की अमर 30 से 40 साल के बीच में चलेगी अगर आपकी संतान बगेरा है आपका तलाख हो गया है या आपकी पतनी खतम हो गई है और आपके बच्चे हैं और आप ऐसी वदू की तलास कर रहे हैं जिनके जो आपके बच्चों को एक मा का प्यार दें और हमेशे उनका ख्याल रखे बले लड़की कम पड़ी लिखी हो है या ना पड़ी लिखी हो बस आपकी घर पर इवार को चला सके और आपका ख्याल और आपके बच्चों का ख्याल रखे तो इनका प्रोफाल आपके लिए है भले ही गरीब घड़ से हैं पर इन में वो संस्कार है कि आप भी कहेंगे कि आपको एक अच्छा रिस्ता मिला है इन से साधी करके आपने कोई गलती नहीं की और इनका कहना है कि अच्छे परिवार की रिस्ते चलेंगे जो इस्तरियों को सम्मान करना जानते हूं और मार बीटना करें हिंदू जाती की रिस्ते चलेंगे और बर्गी इंकम को लेकर कहना है कि बस इतना कमान लेते हूं जिससे गुजारा हो सके और ये दुबक्त का खाना खासा के बिना किसी परिशानी के और कुई ज़्यादा डिमान नहीं है इनकी तो अगर आपको शरशती जी का वायव डाटा पसंद आया हो और आप इनसे रिस्ते की आगे की बाद बढ़ाना चाहते हैं तो जो आप स्क्रीन पर कॉंटेक्ट नमर देख रहे हैं इस पर आप मिस्कॉल करें ताकि हम आपका वायव डाटा इन तक पहुचा सके और यह आप से संपर करके आगे की बाद बढ़ाए जिनको इनका वायव डाटा पसंद आया हो और जो सरशतीजी से आगे की बाद बढ़ाना चाहता हो वो ही इनसे संपर करें क्योंकि इनको काफी जरूरत है और जल्दी रिस्ता करना है उमीद करती हूँ कि आपको आज का वायव डाटा पसंद आया हो और आपके अकॉर्डिंग लगा हो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें सांति आप हमारी यूटीब चैनल जीवनसाक्षी.in को भी सब्सक्राइब करें ताकि नए रिस्तों की अपडेट आपको जल से जल मिल सके तो मिलते हैं एक नए रिस्ते के साथ झांक्स पर वाचिंग